हाई केट्स देखें कुछ क्वेशन्स हैं हमारे पार कहां पर यह जो एक टेबल बना हुआ पूरा जिसमें कि क्या क्या दिया हुआ देखिए कि उची कूद में जो विश्व किर्तिमान और भारती किर्तिमानों के बारे में बताया गया है जैसे मतब जो हाई जंप होती है उस अब देखो यह जो टेबल सहरा इस टेबल के बिस पे हमारे पनापस कुछ क्वेस्टिंस दिए हुए अब दोको क्वेस्टिं क्या है चंदरपाल को उची कूद के विश्व किर्थिमान के बराबर आने के लिए कितने सेंटीमेटर ओर कूद्वना पड़ेगा आप देखो चंदरिपाल को विशु शु किर्दमान के बराबर आने के लिए दिखें चंदरिपाल का पहले रिकॉडर देखना पड़ेगा हम ठोव है दो मीटर और 17 संटी मीटर का और जो वल्ड रिकॉर्ड है वह है अब दीखे, बॉबी A को 2 मीटर के लिए कितना सेंटीमीटर और कूदना पड़ेगा, आप देखो, बॉबी A, बॉबी A है 1 मीटर और 91 सेंटीमीटर, आप आपको पता है कि 1 मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है, 100, तो 91 को 100 तक पहुशने के लिए कितना और चीए, simple है 9, तो लंबी कूद है, वो है, 7 मीटर और 52 सेंटीमीटर की, तो लगबग कितना हो गया, 52 का मतलब 7.50, साड़े साथ को मतलब 7.50 होता है, तो लगबग 7.50 मीटर की है, ठीके, साड़े साथ में वैसे कितना होता है, 7.50 तो वो 7.52 है, आप देखो, महिलाओं का विश्व किर्थिमा और यह है लंबी कूद का, तो लंबी कूद और सबसे उची कूद, अब देखो, लंबी कूद कितने की है, 7 मीटर और 52 सेंटीमीटर की, तो वो हो गया आपकी 7.52, और उची कूद है आपकी 2 मीटर और 9 सेंटीमीटर, अब देखो 9 को कैसे लिखते हैं, 9 को हम लिखेंगे 0 और 9 ओके तो इन में कितना अंतर है तो पता जो जाएगा 12 में से 9 गया हमारा 3 यह बन गया 4 और यह हुए 7 में से 2 गया 5 ओके तो कितने की है वो कितना डिफ्रेंस है 5 मीटर और 43 सेंटीमिटर का अब देखो यदि माइक पी 10 सेंटीमिटर अधिक कूता तो उसकी कूद पूरे 9 मीटर की हूथ यह दि माइक भी अब देख ़ेगा मैड़ी यह है एट्म सेंटीमेटर अक गूता तो उसकी कूद ऊदिक कि fucking हो जाती है किसकी और जारी नजजदीख है धाई मतलब होता है 2.50 अब देखो सबसे पहला है इस्तिवका के अब देखो सबसे पास क्या दिख रहा है सबसे हम सब 209 चंदरपाल का है आपका 2.17 जेवियर ऐसे आपका 2.45 और बॉबी एह है आपकी 1.91 तो कौन है सबसे पास सिंपल है यह वाला यह वाला अंसर इसका सही है ओल्राइट में आ रहा है